नमस्कार दोस्तों, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको स्पेशल वायरिंग करके दिखाएंगे। इलेक्ट्रिक वायरिंग करने का आज का हमारा यही टॉपिक है। तो दोस्तों, अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन की घंटी भी दबा दें, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। ये देखिए हमारे स्विच सॉकेट हैं, इसमें चार स्विच हैं और चार सॉकेट हैं। स्विच है, ये सॉकेट है, ये स्विच है, ये सॉकेट है। तो इसमें हमने चार स्विच और चार सॉकेट लगाई हैं। अब ये देख लीजिए, ये जो हमारे स्विच हैं, स्विच को हमने सब में कॉमन किया हुआ है। ये हमारे स्विच हैं, ये ये वाला स्विच है, स्विच के बाद ये स्विच आया, फिर यहाँ से शॉर्ट किया, ये यहाँ आया और यहाँ से शॉर्ट करके यहाँ आया और इसको इस यहाँ तक आया। इसमें हम इनपुट यहाँ दे देंगे, इनपुट हम इसके सेंटर में देंगे, दो इधर होंगे और दो इधर होंगे, तो हमारा पूरा लोड डाइवर्ट हो जाएगा। तो दो इधर स्विच पे रहेगा और दो इधर स्विच पे रहेगा। ये देखिए, अब इसके बाद ये हमारा ऑन ऑफ स्विच है। ऑन ऑफ स्विच से यहाँ से हमने ये वायरिंग की और इसके बाद फिर हमने ये वाली दूसरे इसकी वायरिंग की, तो यहाँ से इसके यहाँ से लिया ये वाला कनेक्शन, यहाँ से यहाँ लिया और यहाँ से इसकी वायरिंग यहाँ ली और इसकी वायरिंग यहाँ ली। तो दोस्तों ये इसकी वायरिंग हो गई। अब ये ध्यान रखने वाली चीज है, ये हमारा एन है, एन को हमने ऐसे किया, कॉमन किया हुआ है, ये सब पूरा कॉमन कर दिया है। ये वाली हमने पूरी कॉमन कर दी है। ये हमने ब्लैक वायर से की है, हमने इसमें colour coding का भी बहुत बहुत ध्यान रखा है। ये हमारी न्यूट्रल हुई। देखिए ये हमारे सॉकेट है, तो सॉकेट को हमने यहाँ से ऐसे ऐसे पूरा शॉर्ट करके कॉमन बना दिया है। अब बात करते हैं हम ग्राउंड की। ग्राउंड में हमारा ग्रीन वायर यूज होता है, तो ये यहाँ से जो हमारी बड़ी पिन होती है, ये देखिए, ये हमने ऐसे यहाँ से शॉर्ट किया है ये सब। अब जो हमारी वायरिंग आएगी, बोर्ड की वायरिंग आएगी, तो एक हम यहाँ न्यूट्रल लगा देंगे और एक हम यहाँ इसमें दो सॉकेट के दो सॉकेट इधर रहेंगे, दो सॉकेट इधर रहेंगे, बीच में यहाँ से हम पॉजिटिव वायर लगा देंगे। तो हमारी जो डिस्ट्रीब्यूशन होगी, वायरिंग की डिस्ट्रीब्यूशन, एसी की डिस्ट्रीब्यूशन सही हो जाएगी। ना ये ज़्यादा गर्म होंगे, ना ये ज़्यादा हमारे हीटअप होंगे। अब ये तो हो गई हमारी वायरिंग। अब हम इसके कनेक्शन करने आपको बता दें। ये देखें दोस्तों, जब हम इसकी वायरिंग करते हैं तो ये जो हमारा स्विच है और ये वाला, ये हमारा राइट हैंड है, तो हम इस पे पॉजिटिव कनेक्शन देते हैं। स्विच के थ्रू हम इसको पॉजिटिव कनेक्शन देते हैं। ये हमारा न्यूट्रल होता है, ये पॉजिटिव होता है। ऐसे ही सब जितने भी हमारे ये सॉकेट हैं, ये न्यूट्रल है और ये एल फेस है, ये न्यूट्रल है, ये फेस है, और ये स्विच के थ्रू हम फेस देते हैं। स्विच के थ्रू फेस इसलिए देते हैं, यदि हमें कोई काम करना हो या कोई चीज इसमें से रिमूव करनी हो, जैसे हमें टॉप रिमूव करना है तो हम स्विच ऑफ करके ही इसको रिमूव करते हैं, जिससे हमारे करंट ना लगे। यदि हम इसको उल्टा सीधा कनेक्शन करेंगे, न्यूट्रल फेस में देंगे, फेस न्यूट्रल में देंगे, तो हमारा फिर क्या न्यूट्रल कट होगा, फेस इसमें परमानेंट रहेगा। जैसे हम हाथ लगाएंगे तो हमारे करंट लग जाएगा। तो दोस्तों, हमने इसकी colour coding का भी ध्यान रखा है, हमने इसकी सॉकेट का भी ध्यान रखा है, हमने इसका एल और न्यूट्रल का भी ध्यान रखा है। एक बार आपको दिखा दें, ये देखिए आपको दिख रहा होगा, यहाँ इसमें ये, ये यहाँ एन लिखा हुआ है और यहाँ इस साइड में जो रेड है यहाँ इस पर एल लिखा हुआ है। तो न्यूट्रल देखिए एन और इस साइड में एल चमक रहा होगा, ये एन, ये हमारा यहाँ एन है और ये हमारा एल है। तो हमने इस चीज का भी ध्यान रखा है, एन एल का और ये ग्राउंड का। ये देखिए यहाँ ग्राउंड भी दिखाया हुआ है, देखिए ये ग्राउंड भी दिखाया हुआ है, इसे ई से प्रदर्शित करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से ये हमारी वायरिंग पूरी कंप्लीट हो जाती है। वायरिंग पूरी कंप्लीट होने के बाद ये हमने दो ये सॉकेट की पूरी वायरिंग कर दी है, दो हमारे बोर्ड बनकर तैयार हो जाएंगे। और इसमें एक खास बात यह है, हमने इस वायरिंग में हमने इस वायरिंग में ये फेरोल लगाए हैं, इनको हम फेरोल बोलते हैं। ये अलग अलग साइज के हैं, एक वायर के लिए ये देखिए ये अलग है हमारा, ये छोटा है और ये थोड़ा सा इससे बड़ा है। रेड में हमने ये लगाए हैं, ब्लैक ये है, यल, येलो है, ग्रीन है और ये सफेद वाला है, वाइट है। एक वायर हम आपको इसको खोल के दिखा देते हैं यहाँ से। ये देखिए ये हमने पूरी इसकी यहाँ से वायरिंग की हुई है, ये ट्विस्ट है। ये देखिए ये हमारी ये पूरी इसकी वायरिंग है। यहाँ से हमने वायर डाला है यहाँ से, और इसको यहाँ से हमने ये ट्विस्ट किया है। और हम आपको क्रिम्प करने वाला टूल भी दिखा देते हैं। ये देखिए ये हमारा क्रिम्पिंग टूल है, ये हम, हम इसमें साइज सेट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ हम इसको रखते हैं, ये हमारा टूल है, इसी से हम ये क्रिम्प कर रहे हैं। देखिए अलग अलग साइज के अलग अलग हम इसमें यहाँ से सेट कर सकते हैं। ये हमारा सेट पॉइंट आता है, इसमें हमें यहाँ कितना मोटा इसमें ये फेरोल लगाना है। ये देखिए हमारा बड़ा है, हमने दिखाया था आपको, और ये हमारे छोटे वाले, ये छोटे बड़े सब तरह के फेरोल हैं।
यहाँ पर लगाना है। कैसे लगाएंगे ये देखिए, यहाँ बस इसको हम इसके यहाँ इसके साथ इसको लगा देंगे, वायरिंग कर देंगे। मैं आशा करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जय हिंद, जय भारत।